सर मुझे
बड़ी पुरानी कहावत है कि पाप का घड़ा एक ना एक दिन भरता ही है, और दूसरी एक कहावत है कि जो इंसान सांसारिक प्रलोभनों से दूर बिना किसी से बैर रखे सामान्य जीवन बिताने वाला, अपने काम के प्रति समर्पित भगवान में लीन रहता है, यानी जो सीधा साधा व्यक्तित्व वाला इंसान हो और उसे उस लेवल तक प्रताड़ित किया जाए कि वो अपने जीवन को ही समाप्त कर देने वाली सिचुएशन में आ जाए, तो याद रखिए ऐसा व्यक्ति जब बदला लेता है तो वो बदला भी ऐसा होता है जिसे इतिहास में सदियों तक याद रखा जाता है। अब इन दोनों कहावतों को आप जोड़ेंगे तो कनेक्शन yogi adityanath पर आकर ठहरता है। हाल ही में खूंखार अपराधी atikahmed की गिरफ्तारी और उसके बाद उसके अपराधी बेटे असद अतीक अहमद का एनकाउंटर किया जाना ये दर्शाता है कि yogi adityanath ने जो बात संसद में कही थी कि अपराधियों को मिट्टी में मिला दिया जाएगा, वो अपनी बात को अब सच करने की मोड में आ चुके हैं। लेकिन yogi adityanath का अपराध और अपराधियों के प्रति इस रवैये की गहराई में जाएं तो आपको 2007 का योगी जी का वो वीडियो देखना चाहिए जहां वो अपनी बात कहते कहते रो पड़ते हैं।
सर मुझे
You are, I, we all respect you. Please, you feel, we shall certainly.
Gorakhpur से लोकसभा का सदस्य बना हूं। महोदय, पहली बार मैं पच्चीस हजार वोटों से जीता था, दूसरी बार पचास हजार से जीता और तीसरी बार लगभग डेढ़ लाख मतों से मैं गोरखपुर से चुन करके आया हूं। पिछले कुछ समय से महोदय राजनीतिक विद्वेष के तहत मुझे जिस प्रकार से राजनीतिक पूर्वाग्रह का शिकार बनाया जा रहा है, मैं केवल आपसे अनुरोध करने के लिए आया हूं, क्या मैं इस सदन का सदस्य हूं या नहीं हूं? संरक्षण दे पाएगा या नहीं दे पाएगा? मुझे संरक्षण नहीं दे सकता है तो मैं आज ही सदन को छोड़ करके वापस जाना चाहता हूं।
नहीं, यो छोड़िए सब बोलिए आप।
मैंने कोई महत्व नहीं रखता महोदय। मैंने, मैंने अपने जीवन से संन्यास लिया है अपने समाज के लिए, मैंने अपने परिवार को छोड़ा है, मैंने अपने माँ-बाप को छोड़ा है, लेकिन आज मुझे अपराधी बनाया जा रहा है महोदय, केवल राजनीतिक पूर्वाग्रह के तहत।
दरअसल 2007 में हुए उत्तर प्रदेश के दंगों के खिलाफ yogi adityanath ने धरने पर बैठने का विचार बनाया और जब वो धरने पर बैठने जा रहे थे तो पुलिस ने उन्हें मामूली धाराएं लगाकर गिरफ्तार कर लिया। आमतौर पर इन धाराओं में थाने लाकर छोड़ दिया जाता है और उसमें भी जब yogi adityanath जैसा एमपी हो जो पहली बार में 25,000 वोटों से विजयी हुआ हो, दूसरी बार में 50,000 वोटों से और तीसरी बार में 1.5 लाख वोटों से, तो ऐसी जनता द्वारा चुने गए ऐसे एमपी को गिरफ्तार करके इन मामूली धाराओं में भी उन्हें 11 दिन तक जेल में रखा गया। यह समय था समाजवादी पार्टी की सरकार का और मुख्यमंत्री थे Mulayam singh yadav.
इस घटना से yogiadityanath इतने दुखी हो गए थे कि वो अपने आंसुओं को रोक नहीं पाए, रो पड़े। लेकिन उनके आंसुओं के पीछे एकमात्र यही कारण नहीं था, बल्कि सच तो ये है कि समाजवादी के काल में जब आज azamkhan की तूती बोलती थी और वो दावा करता था कि वो आईएएस ऑफिसर से अपने जूते साफ करवाएगा, जब atikahmed के अपराधों का साम्राज्य चलता था, जब मुख्तार अंसारी के नाम से लोगों की गिग्गियां बंध जाती थी, उस दौर में एक सन्यासी का इतने अधिक वोटों से जनता द्वारा चुना जाना इन सभी को खलता था और डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ये सब yogiadityanath को मेंटली टॉर्चर कर रहे थे। आज हम जितने गैंगस्टर्स के एनकाउंटर की बात सुन रहे हैं, एक समय में इन लोगों का आतंक इस कदर था कि लोग शाम होने के बाद घरों से बाहर नहीं निकलते थे। खौफ के साए में आम आदमी अपना जीवन काट रहा था। आप में से जो लोग उत्तर प्रदेश से ये वीडियो देख रहे हैं वो ये बात अच्छे से जानते होंगे कि समाजवादी पार्टी के कार्यकाल में यूपी में किस तरह का माहौल बना हुआ था। तो शुरुआत में मैंने जो बात बोली थी कि एक सीधे सच्चे इंसान को जब आप मानसिक प्रताड़ना देते हो, उसे उस स्टेज पर ला खड़ा करते हो जहां कोई और होता तो सुसाइड कर लेता, वो इंसान, वो व्यक्ति, वो संत जब अपनी पर आता है तो उन तमाम अपराधियों के लिए वो काल बनकर आता है। और वैसे भी हर चीज की एक सीमा होती है, अति तो किसी भी चीज की नहीं होनी चाहिए। लेकिन समाजवादी शासनकाल में अपराधियों ने त्राही त्राही मचा रखी थी और उन्होंने योगी जी के जीवन में अति मचा रखी थी। लेकिन समय बदलते देर नहीं लगता और yogiadityanath अपराध मुक्त उत्तर प्रदेश के लिए अपनी जंग छेड़ चुके हैं। अब इसे आप रिवेंज समझ लीजिए, अपराधियों का सफाया समझ लीजिए या अपराध मुक्त उत्तर प्रदेश बनाने की ओर कदम समझ लीजिए, लेकिन मानव जाति के पॉइंट ऑफ व्यू से इन अपराधियों का संहार बहुत महत्वपूर्ण था। कल एक एनकाउंटर में अपराधी atikahmed के अपराधी बेटे असद atikahmed का एनकाउंटर करके उसे मार दिया गया। सामने आई तस्वीरों में देखने को मिला था कि उसकी पैंट गीली थी, यानी एनकाउंटर के समय डर से उसका पेशाब निकल गया था। ये वही खूंखार अपराधी था जो जाने कितने ही अपराधों में संलिप्त पाया गया था। इवन इसके तो लाइव मर्डर की वीडियो भी थी। उसके बाद भी जब उसकी मृत्यु हुई तो वो डर के साय में थी, वो मृत्यु खौफ के साय में थी और ये खौफ ऐसा था कि उसकी पैंट गीली हो चुकी थी। इससे पहले azamkhan जैसे अपराधी जो किसी जमाने में अपने आप में एक पूरी सरकार कहलाती थी, उसकी हालत ऐसी कर दी गई जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की थी। मुख्तार अंसारी जिसके बलबूते सरकार गिरती और बनती थी, आज जेल में सजा काट रहा है। atikahmed जिसके सल्तनत के तले राजनीतिक गुणा भाग होते थे, वो कहता है कि योगी हमें रगड़ रहे हैं। किसी को पंजाब से इंपोर्ट करके जेल की चार दीवारी में ठूस दिया जाता है तो किसी को गुजरात से मंगवा कर रगड़ दिया जाता है। कहीं ना कहीं समाज के लिए तो ये अच्छा ही हुआ, जितने लोगों का घर इन लोगों ने उजाड़ा है उनकी आत्मा को शांति मिल रही होगी। लेकिन इसके बाद भी हमारे देश में कुछ ऐसे लोग हैं जो एक गैंगस्टर, एक अपराधी के एनकाउंटर पर छाती पीट रहे हैं। हैदराबाद में बैठा एक नेता कहता है कि ये गलत हुआ है, एनकाउंटर में कैसे मारा जा सकता है कोई, और कहता है कि उसकी कौम के मारे गए लोगों के हत्यारों को वहीं की सरकार क्यों नहीं पकड़ती।
उसके कहने का मतलब है कि असद अतीक अहमद को मारा जाना इसलिए गलत है कि वो एक मुस्लिम था, वो उसे गैंगस्टर अपराधी के नजरिए से देख ही नहीं रहा है। इन चंद तिलमिलाए लोगों में एक है दो कौड़ी की पत्रकार राणा अय्यूब, जिसने ट्वीट कर लिखा है, the celebration over the encounter of Atiq Ahmed son by both the right winger, the state and the media tells you everything that you need to know about the country. Atiq Ahmed had petitioned the Supreme Court recently that he feared an encounter. इस ट्वीट से सीधे सीधे इस मोहतरमा की पीड़ा का अंदेशा लगाया जा सकता है, इसके अंदर के दर्द का एहसास हो जाता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या एक अपराधी, एक ऐसा अपराधी जो ऑन कैमरा मर्डर करता है, उसके एनकाउंटर से आप केवल इसलिए परेशान हो कि वो एक खास धर्म का है? क्या होता अगर वो इस धर्म का ना होकर उस धर्म का होता जिसके खून बहने से राणा अय्यूब को ट्वीट करने की जरूरत महसूस नहीं होती। अपराधी तो अपराधी है। जब विकास दुबे जैसे अपराधी की गाड़ी पलट जाती है और उसे ऊपर का टिकट मिल सकता है, तो अतीक अहमद या उसके बेटे की मौत पर सवाल केवल इसलिए उठाया जाना कि वो विशेष धर्म से है, कहां तक सही है? क्या किसी हिंदू ने, पंडित ने विकास दुबे की मौत पर इस तरह के ट्वीट्स या छा-, छाती थी? नहीं, क्योंकि वो जान, जानते थे कि यह अपराधी था और इसके धरती पर जिंदा रहने से अनेकों मासूम जीवन पर खतरा मंडराता रहता है, इसलिए उसका दुनिया से अलविदा कहना बहुत जरूरी था। अरफा खानम शेरवानी नाम की एक सो कॉल्ड पत्रकार है, वो लिखती है, encounter killings are an admission by the regime the rule of law is dead in India. It's a sign of a sick society that it doesn't just approve it but celebrates it. Rejoice all you want, but remember stops, stops work for you hate soon will, will stop working for you too. मतलब एक अपराधी की मौत से इन लोगों के अंदर पनप रहे दर्द को आप जरूर फील कर पा रहे होंगे। भाई अपराधी किसी भी धर्म का हो, अगर वो समाज के लिए नासूर बन जाए तो उसका मिट जाना अच्छा है। तो बेहतर है ईमानदारी से एक सामान्य जीवन बताओ। हमारे देश के लॉ में बहुत से लूप होल्स हैं जिसके कारण अपराधी अक्सर बच निकलते हैं। ऐसे में अगर किसी अपराधी के पापों का घड़ा भर चुका है, उसके खिलाफ पर्याप्त साक्ष्य आ चुके हैं, तो अगर उसे जेल ले जाते समय उसकी गाड़ी पलट भी जाती है तो इसमें किसी को दर्द क्यों होना चाहिए? और ये तो सब जानते हैं कि पापों का फल इसी जन्म में भुगतना होता है। कल योगी जी को संसद में इन सब ने रुलाया था और आज योगी जी इन्हें रगड़ रहे हैं। ये काल चक्र है, ऐसे ही चलता रहेगा। जय हिंद, वंदे मातरम।